कई बार मूवीज या टीवी शो देखते समय हम किसी एक ऐसे सीन, एक ऐसे मोमेंट को देखते हैं कि उस सीन को हम लाइफ में कभी भी भूल नहीं सकते हैं। चाहे कोई फनी कॉमेडी सीन हो, एक्शन सीन हो, इंटेंस acting वाला कोई सीन हो या फिर कोई ट्रेजिक सीन हो। ऐसे कुछ ग्रेट मूवी या फिर टीवी शो के सीन्स का हमारे दिल में, हमारे मन में एक अलग ही स्पेशल प्लेस होता है। और इन्हीं ग्रेट लेजेंडरी सीन्स को लेते हुए I present you my new segment, That One Great Scene, the Talks. इस सीरीज के आज के फर्स्ट एवर वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा one of my favourite TV show Game of Thrones का iconic scene, the Red Wedding. So George R R Martin के बुक्स पर बसा game of thrones का शो सबसे पहले 2008 में एचबीओ पे टेलीकास्ट होना शुरू हो गया था और शो के फर्स्ट सीजन के लिटरली फर्स्ट एपिसोड से ही इस सीरीज ने सभी का दिल जीतना शुरू किया। वैसे इस फर्स्ट सीजन की सबसे यादगार मोमेंट एक बहुत ही ट्रेजिक सीन रही थी and that was Ned Stark की डेथ। तो अभी सभी के फेवरेट कैरेक्टर नेड स्टार्क की मौत मतलब एक बहुत ही दुखी इंसिडेंट, एक बहुत ही ट्रेजिक सीन सबके लिए रहा था। और इसके बाद में सभी फैंस को ऐसा लगा था कि मानो इससे ज्यादा ट्रेजिक चीज शो में क्या ही होगी। ये नेड स्टार्क की मौत मतलब इतना हर्ट करने वाली चीज थी कि इस दुख से, इस हर्ट वाले एकदम इमोशनल वाले फीलिंग को ये शो और कैसे ही टॉप करेगा। But then came season 3 episode 9, जिसका नाम था द rains of castamere. और इस रेन्स ऑफ कास्टामेर के एपिसोड में हमें दिखाई दिया Red Wedding का एक अल्टीमेट ट्रेजिक सीन। अब इस Red Wedding के आइकॉनिक सीन के पीछे का बैकग्राउंड स्टोरी सिंपल रहा था। तो लेडी केटलिन स्टार्क ने अपने बेटे रॉब स्टार्क की शादी वॉल्डर फ्रे के बेटी के साथ करने का प्रॉमिस किया था।
When the fighting is done, you will marry one of his daughters.
अब एक बड़े हाउस स्टार्क का फर्स्ट बॉर्न बेटा king in the north Robb Stark से अपने बेटी की शादी होगी, ये सोचकर लॉर्ड वॉल्डर फ्रे बहुत ही खुश हो गए थे। बट ये शादी होने के पहले ही रॉब स्टार्क किसी और ही लड़की के प्यार में दीवाना हो गया और उसने वॉल्डर फ्रे के बेटी के साथ शादी करने से इनकार कर दिया।
My ladies, all men should keep their word. Kings most of all. I was pledged to marry one of you, and I broke that vow.
सो इसीलिए लेडी केटलिन स्टार्क ने उसके छोटे भाई एडम्योर टली की शादी अभी वॉल्डर फ्रे के बेटी रोसलिन फ्रे के साथ में तय कर दी और इस शादी को वॉल्डर फ्रे ने भी हाँ कहा।
बट ये वाली शादी मतलब एक बड़ा धोखा था। सो रॉब स्टार्क ने उनके बेटी के साथ शादी करने से इनकार किया, इसलिए लॉर्ड वॉल्डर फ्रे सीक्रेटली बहुत ही ज्यादा खफा हो गए थे। लॉर्ड वॉल्डर फ्रे को लगा था कि रॉब स्टार्क और उसके मां केटलिन स्टार्क ने उनका बड़ा इंसल्ट किया और इसी इंसल्ट के रिवेंज में उन्होंने एक घिनौनी साजिश की। उन्होंने नॉर्थ के ही लॉर्ड रूस बोल्टन के साथ मिलके टाइविन लैनिस्टर से सीक्रेटली हाथ मिलाया और इस बात की स्टार्क्स को कानों खबर नहीं लगने दी। फिर जब हाउस स्टार्क और उनके बैनरमैन हाउस फ्रे के कैसल ट्विंस पर मेहमान बन के आए थे, तब फ्रेज, बोल्टन और लैनिस्टर सोल्जर्स ने मिलकर सभी स्टार्क्स और उनके बैनरमैन के लोगों को बेरहमी से मारा। तो दोस्तों, मैंने अपने कई सारे वीडियोस में game of thrones के show runners David and Dan को बहुत ही क्रिटिसाइज किया था, क्योंकि उन्होंने बहुत ही बुरी तरीके से सीजन सिक्स से सीजन एट लिखा था। बट आज मैं यहाँ पे उनकी सिर्फ तारीफ करूंगा। तो डेविड एंड डैन ने इस Red Wedding को जिस तरीके से लिखा था, इस Red Wedding के सीन तक आने का जो भी प्लॉट रहा था वो एकदम ही काबिले तारीफ रहा। और इसी वजह से एक अच्छे बिल्डअप के बाद में जब एकदम Red Wedding होती है, जब एकदम अपने स्टार्क्स पर हमला होता है, तब वो एकदम ही इम्पैक्टफुल चीज रही थी। डेविड एंड डैन ने इस पूरे Red Wedding के सीन की शूटिंग एकदम लीनियर वे में की थी, एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड ऑर्डर में की, ताकि जो भी एक्टर्स इसमें काम करे वो एक अच्छा इमोशंस इसमें दे सके और उन एक्टर्स का इमोशनल इम्पैक्ट audience पे भी वैसा ही पड़े। तो अभी आप इस सीन की शुरुआत ही देखिए। सबसे पहले तो हम rains of castamere के गाने को सुनते हैं, जिसके बाद में हमें एकदम शॉक केटलिन स्टार्क दिखती है और यहाँ पर इस सीन से ही केटलिन स्टार्क की एक्ट्रेस मिशेल फेयरली ने एक बहुत ही बढ़िया acting परफॉर्मेंस देना शुरू किया। सबसे पहले तो वो यहाँ पे चिल्लाती है और यहाँ पे अचानक से फ्रेज सबको स्टैब वगैरह करने लगते हैं। यहाँ पे सब जगह पे एरोज की वगैरह फायरिंग होती है। तो दोस्तों, यहाँ पे जब टेलिसा की एक्ट्रेस ऊना चैपलिन को जब मारा गया था तब वो नीचे गिरती है और वो रोने लगती है। तो ये जब सीन शूट किया जा रहा था तभी सेट पर लिटरली सभी लोग रो रहे थे, इतना इमोशनल इम्पैक्ट इस सीन का था। सो एनीवेज, ये जब शूटिंग चल रही थी तो सब लोग सेट पे बहुत ही रो रहे थे। And then came the actual blow, that is Lady Catelyn's last stand. अब तक का ये सीन बहुत ही ट्रेजिक रहा था, बट इस पूरे ट्रेजिक सीन का ये जो एंड रहा था, that is Lady Catelyn Stark's last stand वाला जो मोमेंट रहा था, वो एक टोटली अनफॉरगेटेबल एक्सपीरियंस, एक इमोशनल सीन की जो हद पार करने वाला जो एक परफॉर्मेंस रहता है, वो परफॉर्मेंस हमें इस सीन में देखने मिला। और इसके लिए जितनी तारीफ हम केटलिन स्टार्क के एक्ट्रेस मिशेल फेयरली की करें उतनी कम है। यहाँ पर एक्ट्रेस मिशेल फेयरली ने एक माँ का जो दर्द था उसे जिस तरीके से पोर्ट्रे किया वो टोटली गूज़बम्प सीन रहा था। तो गाइज ये सब सीन खत्म होने के बाद में even Robb Stark actor Richard Madden ने भी कहा था कि वी वर मेंटली एग्जॉस्टेड और मैं भी काफ़ी रोया था and lot of crew and other members also got very emotional. And finally guys ये जब सीन मिशेल फेयरली ने शूट किया था तभी उसके बाद में मिशेल मैम अचानक से गायब हो गए थे। तो डेविड एंड डैन ने भी कंफर्म किया था कि उन्होंने मिशेल फेयरली से कॉन्टैक्ट करने की कोशिश की थी, बट उस दिन वो जैसे ही सेट से चली गई तो वो एक हफ्ते के लिए गायब ही हो गई थी। इवेंचुअली आगे मिशेल फेयरली ने सबको बताया कि एग्जैक्टली क्या हुआ था। तो उस सीन में जब मिशेल फेयरली ने acting की थी तब वो भी टोटली अंदर से टूट गई थी, क्योंकि as an actor Michelle Fairley इस लेजेंडरी सीन में टोटली एक माँ बन चुकी थी जिसकी पूरी फैमिली उसके आंखों के सामने मारी जा रही है। तो गाइज ये होती है एक लेजेंडरी acting, ये होता है एक ब्रिलियंट एडेप्टेशन जो कि डेविड एंड डैन ने किया। उन्हें पता था कि Red Wedding का सीन इवेंचुअली आने वाला है क्योंकि उन्होंने बुक्स वगैरह पढ़े थे, बट फिर भी उन्होंने इस सीन तक जिस तरीके से बिल्डअप किया था वो बहुत ही अच्छा रहा था। तो guys this was that one great scene जिसका पॉप कल्चर में बहुत बड़ा इम्पैक्ट रहा। इंटरनेट पर भी कई सारे रिएक्शन वीडियोस इस सीन को लेके आए थे और इन सभी क्लिप्स में आप देख ही सकते होंगे कि ये सीन सभी के लिए कितना शॉकिंग रहा था। तो लॉर्ड्स एंड लेडीज, इन्हीं सब रीजंस की वजह से the Red Wedding will forever be PCP's that one great scene. तो दोस्तों आई होप आपको ये नया इनोवेटिव सेगमेंट पसंद आया। This is Kedar here, I will see you all in the next one. Ciao.